नमस्कार किसान भाइयों, मैं आपका दोस्त अशोक कुमार, गांव मंडान, तहसील तोशाम, जिला भिवानी, Organic HARYALI नर्सरी से। और आज हम आपको चंदन के बारे में संपूर्ण जानकारी जो इस वीडियो में देने वाले हैं। चंदन की खेती कैसे करें, कब करें, किस तरीके से करना चाहिए, मिट्टी कैसी होनी चाहिए, पानी कैसा होना चाहिए, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे। तो आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो सबसे पहले बात आती है कि ज़मीन कैसी होनी चाहिए चंदन के लिए। जो लोग चंदन की खेती करना चाहते हैं, अपने जो इधर उत्तर भारत की तरफ है वो होता है अपना सफ़ेद चंदन, जो आपको दिखाई दे रहा हमारे पीछे जो सफ़ेद चंदन है, इस तरीके से ये दिखाई दे रहा, ये सफ़ेद चंदन है। सफ़ेद चंदन की जो खेती है वो करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना है वो भी संपूर्ण जानकारी इसमें देंगे। तो सबसे पहले आती है कि मिट्टी, कोई भी पौधा लगाएं उसके लिए मिट्टी कैसी है वहाँ की। तो जो जहाँ पर भी चंदन लगे वहाँ आपकी मिट्टी में पानी नहीं ठहरना चाहिए, यानी कि बिल्कुल जो टाइट मिट्टी होगी वहाँ पे दिक्कत आएगी। अगर नॉर्मल मिट्टी है तो वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आती, बहुत ईजिली से है उसकी खेती की जा सकती है। अगर रेतीली मिट्टी, जिस तरीके से ये दिखा दूँ, रेतीली जो राजस्थान रेगिस्तान जैसी बालू टाइप मिट्टी है तो वहाँ पर भी बहुत आसानी से ये हो जाएगा। तो अगर आपके पास रेतीली मिट्टी है तो उसमें हो जाता है। दूसरी बात रहती है कि पानी 1500 से नीचे का जो TDS है वो इसके लिए सबसे बेस्ट है। इसके अंदर सबसे बढ़िया अच्छे से सर्वाइव करता है और एक बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देता है। 1500 से नीचे, यानी ये जो पानी हम पी सकते हैं वहाँ तक के पानी इसके लिए बहुत सुटेबल है। बात करते हैं इसके रख रखाव की। इसमें ज़्यादा कोई देख रेख है नहीं, केवल 1-1.5 साल जब तक पौधा अपना 3-4 फुट का नहीं हो जाता तब तक हमें केयर करते हैं। उसके बाद में इसमें कोई केयरिंग की खास ज़रूरत होती नहीं है। अब लगाने का डिस्टेंस बता दूं आपको। लगाने के लिए पौधे से पौधा 10 फीट और लाइन से लाइन 12 फीट कम से कम। अगर 15 या 15 से ऊपर रखो वो आपकी मर्जी है। जैसे ये पौधा है और ये पौधा है, इसके बीच में 10 फीट का गैप होना चाहिए। और ये होस्ट होता है जो आपको दिखाई दे रहा है, ये 15 फीट 10 फीट के बीच में ये होस्ट लगेगा, इसे बोलते हैं कैजुरीना। अब बात करते हैं कि होस्ट की, ये होस्ट क्यों ज़रूरी है। बहुत से किसान पूछते हैं कि हम ये होस्ट लगा ले, वो होस्ट लगा ले। तो होस्ट इसलिए ज़रूरी है कि चंदन है ये पैरासाइटरी पौधा है, यानी कि ये अपना भोजन खुद नहीं बनाता, ये अपना भोजन है जो साथ में जो लगा हुआ होस्ट है उससे लेता है। तो ये 20% भोजन अपना खुद बनाता है और 80% भोजन है वो दूसरे पे निर्भर होता है, डिपेंडेबल होता है। तो हमें ये पौधा इसलिए भी लगाना है कि ये इसको भोजन दे। अच्छा, इसके साथ में एक लाल मेहंदी दिखा दूँ मैं आपको। ये प्राइमरी होस्ट होता है, ये पौधे के साथ में लगी आती है। जो हम पौधा आपको देंगे वो भी दिखाएंगे आपको हमारे पास पौधे कैसे हैं। तो ये थैली के साथ में लगी हुई आएगी लाल मेहंदी, ये इसको 1-1.5 साल तक ये भोजन देती है। उसके बाद में जो अपना जो कैजुरीना है जो आपको दिखाई दे रहा है, इसके रूट इसके साथ में कनेक्ट हो जाते हैं और पौधा बहुत अच्छे से जो है सर्वाइव करता है। बात करते हैं इसकी सिक्योरिटी की, कि पौधा भी हमने तैयार कर लिया, इसकी सेलिंग कहाँ है, इसकी सिक्योरिटी कहाँ है। तो चंदन की सिक्योरिटी 7-8 साल तक कोई सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं होती।
उसके बाद में इसमें सिक्योरिटी की ज़रूरत है वो पड़ती है, तो वो हमें 5-6 साल सिक्योरिटी रखनी पड़ेगी, 8 साल तक कोई ज़रूरी नहीं। जब तक इसमें हार्डवुड नहीं बनता तब तक इसमें सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं होती। बात करते हैं इसकी मार्केट वैल्यू की। मार्केट वैल्यू में 15 से 25 हज़ार रुपये किलो इसकी हार्डवुड का रेट है। हार्डवुड मतलब जो अंदर की गिरी होती है, जैसे अपने जांडे की कर शीशम होता है उसके अंदर जो लाली निकलती है, उसी तरीके से इसमें एक ब्राउन कलर का अंदर से निकलता है गिरी, उसका रेट है वो 15 से 25 हज़ार रुपये किलो का जो है इसका रेट होता है। बात करते हैं मार्केटिंग कहाँ है। देखो जहाँ पे जो चीज़ होएगी वहाँ उसकी मार्केटिंग ऑटोमेटिक हो जाएगी। अपने इंडिया में लगना अभी स्टार्ट हुआ है, पहले सरकार का बैन था। बीच में किसान कई बार पूछते हैं इसको लगाने से पहले किसी की परमिशन चाहिए या कहीं हमें कोई रजिस्ट्रेशन करवाना है, तो ऐसा कुछ नहीं है। लगाते समय हमें किसी की परमिशन की ज़रूरत नहीं है, कहीं कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है। हाँ, अब अपने पटवारी होते हैं जो ज़मीन का लेखा जोखा रखते हैं, रिकॉर्ड रखते हैं, फसल का ब्यौरा रखते हैं, वहाँ पे उनको अपने रिकॉर्ड में दर्ज ज़रूर करवा दें। वो भी कोई कंपलसरी नहीं है, लेकिन अपनी सेफ्टी के लिए वहाँ पे रिकॉर्ड में मेंशन करवा दें कि हमने इतने एकड़ में इस एकड़ नंबर किला नंबर में हमने ये लगा रखा है। एक एकड़ में मोटा मोटी 300 पौधे हैं वो लग जाते हैं। बात करते हैं पानी की। पानी इसको नॉर्मली चाहिए, यानी कि नमी बनी रहनी चाहिए पानी के अंदर। ये नहीं कि हमें ज़्यादा पानी चाहिए या कम पानी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। केवल नमी बनी रहनी चाहिए पौधे के अंदर। कितने साल में तैयार हो जाता है? 12 से 15 साल में, जो आपको दिखाई दे रहा है, 12 से 15 साल में ये इस तरीके से है वो तैयार हो जाएगा। और अभी ये इसकी बहुत कम मोटाई है, ये 2.5 साल का पौधा है और इसकी करीबन करीबन 3 इंच की जो मुझे लग रहा है, यहाँ से बीच से लपेट है। अगर हम इसको नीचे से देखेंगे तो करीबन करीबन 4 इंच की लपेट आपको मिलेगी, यानी कि मेरे इसमें आ नहीं रहा, ये पूरा आ ही आ रहा है। तो 4 इंच के करीबन इसकी जो है मोटाई हो चुकी है 2.5 साल में। ग्रोथ आप देख रहे हैं कितना बढ़िया है। अब करते हैं कि पौधे का चयन कैसे करें। देखो पौधे मेरे पास बहुत से कॉल आते हैं, बहुत से किसान भाई पूछते हैं कि पौधे कहाँ से ले, विश्वास कैसे करें कि ये ओरिजिनल चंदन है किस नकली चंदन है। देखो चंदन में सिर्फ 2 वैरायटियाँ हैं, कोई मलियागिरी करके बेचता है, कोई कुछ कह के बेचता है, कुछ कुछ कह के बेचता है। सफ़ेद चंदन है और लाल चंदन है। अब सफ़ेद चंदन में क्वालिटियाँ हैं, फिर क्वालिटी किस चीज़ की है? सीड की क्वालिटी, यानी कि बीज किस बीज से जर्मिनेट किया गया है वो, तो वो सीड सबसे महत्वपूर्ण रखता है। जैसे आप धान बोते हो, गेहूं बोते हो, चना बोते हो, तो उसमें जैसा हम बीज डालते हैं वैसे ही हमें पैदावार देता है। यानी कि अगर हमने अच्छा क्वालिटी का बीज डाला तो हमें अच्छा पौधा मिलेगा, आगे अच्छा जाके फसल मिलेगी। अगर हमने हल्का बीज डाल दिया तो आगे हल्की मिलेगी आपको। तो ये चीज़ कोई कहता है कि 20 रुपये में कोई चंदन का पौधा दे रहा है, कोई 25 रुपये में दे रहा है, कोई 30 में दे रहा है, कोई 40, 50, 60, जो भी मर्जी है। देखिए आप 20, 30, 50 के लिए अपना 15 साल ख़राब मत करना। मैं तो ये कहता हूँ सभी किसान, मैं नहीं कह रहा मैं ही ओरिजिनल दे रहा हूँ, ओरिजिनल देने वाले आपको बहुत मिल जाएंगे, लेकिन केवल जेन्युइन बीज से तैयार पौधा ही लें, जहाँ से भी लें। अब जेन्युइन की क्या गारंटी होगी? आपको ये देखना कि पौधा तैयार हो रहा है वो कहाँ से हो रहा है, कैसे तैयार हो रहा है। ये नहीं कि आपने किसी के से लिया, 4 पौधे रखे तो वहाँ से उठा के हमने जो है पौधे लगा लिए। इस तरीके से अगर आपने पौधा लगा लिया तो वहाँ पे आपको आगे चल के जो इसमें हार्डवुड बनना है, जो इसकी हाइट जानी है, जो इसकी वर्थ आनी है, वो नहीं आएगी और आपको काफ़ी जो नुकसान है वो उठाना पड़ेगा। या तो आप लगाओ मत, अगर आपका बजट कम है तो आप थोड़े लगा लें, आधा लगा लें, जब आपका बजट हो तब लगा लें, लेकिन चंदन के पौधे को हल्का मत लें। और दूसरी बात, चंदन का जो सीड है वो इसमें बहुत मायने रखता है। अब सीड की क्वालिटी या तो आप जेन्युइन किसी नर्सरी से लें जहां फेथ कर सके, आप विश्वास कर सकें, वहां से लें। ऐसे चलती उड़ती नर्सरी से किसी से भी ना लें जो आपको प्रॉपर गाइड करे, प्रॉपर आपको जानकारी दे। और ये भी नहीं कि चंदन हमने कहीं से लेके लगा दिया चंदन बन जाएगा, ऐसे नहीं बनेगा। उसमें जो नर्सरी वाले की सपोर्ट चाहिए कि आपको 1-1.5 साल तक, तो आप ऐसी नर्सरी से लें जहाँ से आपको प्रॉपर सपोर्ट मिले, यानी कि अब आपको गाइड करता रहे ताकि आपको जो है पौधा एक बार तैयार होने के बाद अच्छे से चल जाए। अभी बात करते हैं इसमें जो पौधा है वो किस हाइट में ले, तो वो भी हमारी नर्सरी है, हम वहाँ दिखाएंगे आपको। चलिए बता दूं, पौधे से पौधा जैसे अपना कैजुरिना है, फिर ये चंदन है, ये 5 फुट दूरी हम कम से कम रख सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा ये 6 फुट की कम से कम 3 फुट पर भी ले जा सकते हैं, लेकिन 3 फुट ज़्यादा क्लोज हो जाएगा। हम 3 फुट से लेके और उसको 6 फुट तक ले जा सकते हैं होस्ट की दूरी। ये आपको हमारे यहाँ नर्सरी पे पूरा लगा हुआ दिखाई देगा। यहाँ पे आके आप विजिट भी कर सकते हो, देख सकते हो किस तरीके से हमारा चंदन लगा हुआ, पूरा एरिया आपको दिखाई दे रहा है। पूरे एरिया में जो हमारी नर्सरी पे चंदन लगा हुआ, तो बारीकी से आपको जानकारी चाहिए तो आप हमारी नर्सरी पे विजिट भी कर सकते हैं। तो ये हमारे पास जो सफ़ेद चंदन का स्टॉक आपको दिख रहा है पीछे तक, पूरा का पूरा जो सफ़ेद चंदन का स्टॉक है पूरी लंबी दूर तक आपको दिखाई दे रहा है, वो इस तरीके से है। पूरी लंबी दूरी तक आपको जो चंदन का पौधा है वो दिखाई दे रहा है। पौधा किस कंडीशन में होना चाहिए, देखो मैं आपको दिखा दूँ। एक तो पौधे के साथ में लाल मेहंदी होनी ज़रूरी है, ये होना चाहिए। पौधे का ये स्टम्प है ये ब्राउन होना चाहिए, जैसे कि आपको ऊपर तक दिखाई देगा ये कच्चा हरा है, तो नीचे से कम से कम 6 इंच का तो कम से कम ब्राउन होना चाहिए, ऊपर कच्चा तो होएगा ही होएगा। पौधे की हाइट 1.5 फुट से बड़ी होनी चाहिए। जब भी पौधा लो 1.5 फुट का कम से कम पौधा हो, उससे ऊपर का पौधा हो तो ही लें, उससे छोटा पौधा आप लगाओगे तो नहीं चलेगा, चाहे आप कितनी भी मेहनत कर लेना फील्ड पे। पौधा बिल्कुल बढ़िया स्वस्थ कंडीशन में होना चाहिए, ग्रीन होना चाहिए एकदम। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा हमारे यहाँ लंबी दूरी तक जितनी मात्रा में चाहिए उतना पौधे हमारे पास उपलब्ध मिलेंगे। हाइब्रिड सीड से तैयार, बेस्ट क्वालिटी सीड से जो तैयार है वो पौधा हमारे पास है। अच्छा, इसमें फिर हमारा रहता है कि हम अलग अलग साइज में तैयार करवाते हैं पौधे को। पौधे का थैली कम से कम 1 kg मिट्टी पौधे की थैली में होनी चाहिए, और उससे ज़्यादा अगर मिट्टी है तो वो फिर हमारे पास पौधे उपलब्ध हैं, वो भी आपको दिखाई देगा इधर। ये देखिए बड़ी थैली में पौधे हैं, वो भी हमारे पास उपलब्ध हैं। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला पौधा ये बड़े पोर्ट में है, बड़े पोर्ट में है, हेल्दी पौधा है, एकदम हेल्दी पौधा आपको मिलेगा। इसकी थोड़ी कॉस्टिंग ज़्यादा बढ़ जाती है, लेकिन ये पौधा सर्वाइव रेशो ज़्यादा रहता है। अगर हम नॉर्मली जो आपको पहले दिखाया था वैसा पौधा आप लगाते हो तो उसका जो सर्वाइव रेशो है वो 100 में से 70-80 के बीच में रहता है, अगर आप अच्छे से केयर करते हो तो। अगर ये बड़े पोट वाला लगाते हो तो ये 90 से 100 के बीच में रहता है, यानी 90 से ऊपर ऊपर पौधे चलेंगे, यानी 100 पौधों में से 90 पौधे चलेंगे चलेंगे, 5-7 पौधे ही खराब होने के चांस रहते हैं, 95 प्लस ही रहता है, लेकिन फिर भी हम 90 से बता रहे हैं। तो ये हेल्दी पौधे की कंडीशन है, जहाँ से भी लें हेल्दी कंडीशन में पौधे लें और जेन्युइन सीड से तैयार पौधे ही लें। इस चीज़ को मैं बार बार फिर रिपीट कर रहा हूँ, जहाँ से भी लें बहुत ही अच्छी क्वालिटी से जो सीड से तैयार पौधा है वो लें। तो ये तो आपको बता दिया पौधा, इसके साथ में होस्ट लगता है वो भी हमारे पास उपलब्ध है। लेकिन एक बार चंदन फिर दिखा दूँ मैं आपको, यहाँ पे हमारे पास स्टॉक कितना है। ये सारा का सारा चंदन का स्टॉक है। ये देखिए हमारे यहाँ पे पौधे हैं वो किस तरीके से हैं। ये देखिए लाल मेहंदी साथ में लगी हुई है, पौधा कितना हेल्दी कंडीशन में है। तो इस तरीके के पौधे आप लेंगे तो अच्छा जो इनकम है वो आपको दे के जाएगा। अगर आपने हल्की क्वालिटी का ले लिया तो आपको आगे चल के, जैसे हमने गेहूँ अगर ऐसी वैरायटी डाल दी जो बिल्कुल हल्की है, तो जो हमारे 80 मन गेहूँ निकलने थे वो 30 मन गेहूँ निकलेंगे। लेकिन मेहनत आपको जो 80 मन वाले में करनी थी और वही आपको मेहनत जो 30 मन वाले जो निकलेंगे उसमें है, यानी कि आपको टाइम भी उतना ही देना पड़ेगा। 6 महीने की फसल है तो 6 महीने उस बढ़िया वाले को देने पड़ेंगे, 6 महीने हल्के वाले को देने पड़ेंगे। लेकिन जब हम उसका रिजल्ट देखेंगे तो उससे आधे से कम निकलेगा। तो ये फिर कहता हूँ कि बेस्ट क्वालिटी सीड से तैयार पौधा ही लें और होस्ट उसके साथ में ज़रूर लगाएं। कुछ किसान कहते हैं कि होस्ट में हम क्या क्या लगा सकते हैं, तो होस्ट में सबसे बेस्ट है वो कैजुरीना है, उसके बाद में देसी बबूल है, देसी कीकर है। कोई भी फ्रूट वाला होस्ट नहीं लगेगा। कुछ किसान कहते हैं कि हम जो है वो कुछ और लगा सकते हैं जिससे भी हमको इनकम आए। देखिए, आपको अगर होस्ट से इनकम लेनी है तो चंदन को आप रहने दें, उसकी जगह आप ऐसा पौधा लगाएं जो आपको चंदन से ज़्यादा इनकम देने वाला हो। यानी कि हमें चंदन तैयार करना है, ना कि होस्ट। बहुत से किसान कहते हैं कि हमें होस्ट भी ऐसा बताओ कि हम इसमें क्या लग सकते हैं। कोई भी फ्रूट प्लांट होस्ट नहीं हो सकता, सिर्फ आंवला को छोड़ के। आंवला थोड़ा बहुत होस्ट के तौर पे चल सकता है, इसके अलावा कोई भी ऐसा फ्रूट प्लांट नहीं है जो होस्ट में चंदन को खुराक देगा। तो अगर आप चंदन की फार्मिंग करना चाहते हो तो पूरी नॉलेज लेके अच्छे से समझ के फिर आप चंदन की खेती करें। तो करना चाहते हो तो एक बार Organic HARYALI नर्सरी, गांव मंडान, तहसील तोशाम, हरियाणा, यहाँ पे आके विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे प्रैक्टिकल ग्राउंड पे आप लगा हुआ देख सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि हम आपके लिए चंदन संबंधी और अलग फ्रूटों संबंधित जानकारी लाते रहें। धन्यवाद।